निफ्टी दोनों का मूड ठीक कर सकता है, वो HDFC Bank. उसके नतीजे भी आने हैं, नतीजे आएंगे शनिवार को। जान लीजिए आज ही, आज है शुक्रवार, और बताएंगे शरद आपको। शरद बताइए HDFC Bank के नतीजे।
जी, HDFC Bank focus में रहेगा और तीसरी तिमाही के जो नतीजे हैं वो आने वाले हैं सैटरडे को। अगर एक्सपेक्टेशंस देखा जाए तो नेट इंटरेस्ट इनकम में ऑलमोस्ट 12.7% का उछाल का अनुमान है। प्रोविजंस में भी बढ़ोतरी का एक्सपेक्टेशंस है लगभग 10.6% का, और जो पैट है वो लगभग साढ़े सोलह परसेंट का अपटिक का अनुमान है। अगर फैक्टर्स टू वॉच देखें तो यहाँ पे नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो है वो रिलेटिवली स्टेबल रहने वाले हैं, एसेट क्वालिटी ठीक रहने वाली है, जहाँ पे तिमाही दर तिमाही 4.1% का एक्सपेक्टेशंस है। अगर ग्रॉस एनपीएस के बारे में बात करें तो थोड़ी मार्जिनली लोअर रह सकती है तिमाही दर तिमाही के बेसिस पे ऑलमोस्ट 1.3% पे, और जो नेट पे एनपीए है वो स्टेबल रहने का अनुमान है जो 0.4% है। अगर देखा जाए तीसरी तिमाही का जो अपडेट के हिसाब से तो यहाँ पे एक अच्छी स्ट्रॉन्ग पिकअप देखने मिली थी ऑलरेडी आपके कमर्शियल और रूरल बैंकिंग एरियाज में, और ये सपोर्ट आया था रिटेल अकाउंट से। इसके अलावा एक strong pickup credit card demand में भी देखा जा सकता है, और इसकी जो कमेंट्री होगी बैंक की वो बहुत इंपॉर्टेंट होगी ट्रैक करने के लिए। अगर हम तीसरी तिमाही की अपडेट के बारे में बात करें HDFC Bank के, तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पे एडवांसेस में बहुत अच्छी ग्रोथ देखने मिली थी ऑलमोस्ट 16.4% का। अब यहाँ पे रिटेल लोन्स ले लीजिए, कमर्शियल बैंक्स लोन ले लीजिए, यहाँ पे भी साढ़े तेरह से लेके ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट तक का ग्रोथ देखने मिला था, और कॉर्पोरेट और होलसेल लोन्स हालांकि सिर्फ साढ़े सात परसेंट भागे थे। डिपॉजिट्स में भी ऑलमोस्ट चौदह परसेंट का ग्रोथ देखने मिला, और जो रिटेल सेगमेंट है वहाँ पे भी बाजी मार गई, लगभग सत्रह परसेंट का ग्रोथ देखने मिला। अगर कासा रेशियोज के बारे में बात करें तो तीसरी तिमाही में ऑलमोस्ट 24.6% का कासा रेशियो का अपटिक देखने मिला था, और चार परसेंट का तो आपका ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी इंप्रूवमेंट देखने मिला था कासा में। और ओवरऑल देखा जाए तो बैंक्स ने जो परचेज की थी लगभग 7,470 करोड़ HDFC से।